अगर आप भी इसी तरह से अपनी वीडियो में ब्लैक एफेक्ट एड़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको दो चीजों की जुरुत पड़ेगी पहला एलाइट मोशन और दूसरा SDR फाइल लिंक इन दोनों का लिंक मैंने डिस्किप्शन में दे दिया है अब वहां से जाकर आप इसे डाउट कर लें और डाउट करने के बाद आपकी SDR फाइल गूगल ड्राइब में से हो जाएगी यहां से आप इसे SDR copy पर क्लिक करके एलाइट मोशन में इंपूर्ट कर ले और जब आपकी फाइल एलाइट मोशन में इंपूर्ट हो जाए तो आप इसके बाद आपको एलाइट मोशन ओपन करना है और एलाइट मोशन में आपको प्रोजेक्ट रॉल ऑप्सन पर क्लिक कर इस पर आपको क्लिक करना है यहां से आपको second number पर media का option दिखेगा आपको इस पर क्लिक करना है तो यहां से आपके जितने भी video गल्दी में होंगे आपको दिख जाएंगे तो आपकी वीडियो पर black effect add हो जाएगा और black effect add होने के बाद आपको export करने के लिए right corner उपर एक arrow का निशान दिखेगा इस पर आपको click करना है और click करने के बाद आपको नीशे लिखा होगा export आप इस पर click कर दीजे और आपकी वीडियो export होने लगेगी